नमस्कार सुआगत है आप सभी का एक बार फिर से हमारी चैनल में दोस्तों इंग्लेंड के खिलाब जंग से पहले विराट कोली की सेना के परमुक हत्यार ने किया है निरास विकट के लिए भी तरस गए जिहां आप सभी को पता होगा कि आर अस्विन एक ऐसे टेस्ट के गेंदवाज है जिस पर विराट कोली आँख मूंद करके विश्वास जताते हैं और विराट कोली को ऐसा लगता है कि आर अस्विन अगर उनकी टीम में है तो निश्ची तोर पर टेस्ट मैच विराट कोली की टीम का फिरत तक जीतने के पास पहुंच जाती है लेकिन आपको बता दे इन दिनों आर अस्वीन का भी जादू टेस्ट मैच में नहीं चल पा रहा है अब देखिए किस तरह ऐसे आर अस्वीन एक बार फिर से फ्लॉप साबित हुए है इंग्लेंड के खिलाप 5 मैचों की टेस्ट सिरीज से पहले भारती टीम की टॉप ओफ स्पिनर रवी चंदरन अस्वीन काउंटी किर्केट खेल कर अपनी त्यारियों में कोई कसर नहीं छोड़ रहे है इंग्लिस काउंटी चैंपियंशिप में सरे का परतिनिधितु कर रहे अस्वीन को समर सेट के खिलाप मन मुताबिक सफलता नहीं मिली उन्होंने 43 ओवर की गेंदबाजी में सिरफ और सिरफ एक विकट हासिल किया इस चार दिवसी मैच में सरम सेट की टीम सुमबार को दूसरे दिन के खेल के दौरान 148.5 ओबर में 429 रनों पर ओल आउट हो गई टेक्ष्ट में 400 से अधिक विकट चटका चुके आर अस्वीन हलाकी ज़्यादा परभावित करने में नाकाम रहे वो 99 रन खर्च करके सिरफ और सिरफ एक ही सफलता हासिल कर पाएं जी हाँ उन्हें 21 सफलता खेल के पहले दिन टौम लेमन बॉय के विकट की रूप में मिली थी सरे ने दिन का खेल खतम होने तक बिना किसी नुकसान के 24 रन बना लिये और अस्विन मेजबान इंग्लाइड के खिलाप 4 अगस्ते सुरू हो रही 5 मैचों की टेस्ट सिरिज में भी भारत की सफलता के लिए एहम होने वाले हैं भारते किर्केट विस्टू टेस्ट चैंपियंजिप के बाद 3 हफते के ब्रेप पर है पूरी 33 शुटी पर टीन 14 जुलाई को डरहम में इंग्लाइड के खिलाप सिरिज से पहले कैम्प के लिए इकटी होगी इस मैच की पहले दिन आर अस्विन ने बड़ा मुकाम हासिल किया सरे की तरब से खेलते हुए अस्विन ने समर सेट के खिलाप नई गेंद से बोलिंग की इसे के साथ अस्विन पिछले 11 सालों में इंग्लिस काउंटी में नई गेंद से गेंदबाजी सुरू करने वाले पहले स्पिनर बन गए हैं उनसे पहले साल 2010 में जीतन पार्टिल ने ऐसा काम किया था सरे से पहले अस्विन ने नोटिंगम स्यार और वोश्ट सायर के लिए खेल चुके हैं तो साथ है दोस्तों कि आर अस्विन अब अलग-अलग टीमों के लिए खेल रहे हैं